बिहार के नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने केंद्रीय मंत्री जीतन राम मांझी पर विवादित बयान दिया। उन्होंने कहा कि जीतन राम मांझी का नाम जीतन राम मांझी है, लेकिन वो लोग उनको प्यार से जीतन राम शर्मा बुलाते हैं। इसे लेकर जीतन मांझी ने लालू प्रसाद यादव और तेजस्वी यादव पर बड़ा हमला किया। केंद्रीय मंत्री जीतन राम मांझी ने सोशल मीडिया एक्स पर पोस्ट करते हुए लालू यादव को गरेड़ी बताया। जीतन राम मांझी ने एक्स प्लेटफॉर्म पर लिखा, विपक्षी दलों के गुंडे हमारे घर दरवाजों को तोड़ सकते हैं और हमारे लोगों का हौसला नहीं तोड़ सकते। केंद्रीय मंत्री जीतन राम मांझी ने आगे लिखा, घर जलाने वाले लोगों के संरक्षक लालू पाल गरेड़ी जी, आप राजनीति के लिए अपनी जाति छुपा सकते हैं, पर हम नहीं। हम गर्व से कहते हैं हम मुसहर हैं। लालू जी में हिम्मत है तो वह भी कहकर दिखाएं कि हम गरेड़ी हैं। लालू जी, पूरे बिहार में दलितों की जमीन पर और मुसलमानों के कब्रिस्तानों पर किस पार्टी के समर्थकों का कब्जा रहा, ये सबको पता है। आपने और आपके लोगों ने बहुत दबा लिया हम लोगों को, और अब करारा जवाब मिलेगा। विपक्षी दलों के गुंडे हमारे घर दरवाजों को तोड़ सकते हैं, हमारा हौसला नहीं तोड़ सकते। घर जलाने वाले लोगों के संरक्षक लालू पाल गरेड़ी जी, आप राजनीति के लिए अपनी जाति छुपाइए, लेकिन हम डट कर मुकाबला करेंगे। बिहार के नवादा जिले में दबंगों के जरिए दलित बस्ती में आग लगाने की घटना के बाद आरजेडी और मांझी की पार्टी हम आमने सामने है। केंद्रीय मंत्री का आरोप है कि घटना में आरजेडी के लोग शामिल हैं। पुलिस ने इस घटना में दस आरोपियों को गिरफ्तार किया। हम नेता जीतन राम मांझी ने दावा किया है कि इस घटना में यादव समुदाय के बारह लोगों को गिरफ्तार किया गया। बताया जाता है कि ये लोग नदी किनारे राज्य सरकार की जमीन पर बसे हुए थे। आग लगाए जाने की घटना से लोगों में काफी आक्रोश है और राजनीतिक दलों का एक दूसरे पर आरोप प्रत्यारोप जारी है। लेकिन इन सब के बीच में nitish kumar बुरी तरीके से फंस गए हैं और ये कहा जा रहा है कि nitish kumar को इस मामले पर जवाब देना चाहिए और अगर नीतीश इस मामले पर चुप्पी साध रहे हैं तो क्या वो आरोपियों को बचा रहे हैं।